हेलो गाईस वेलकम टो ओवराउन टेकनलोजी चनल तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले कि आप लोग ऑप्शन ट्रेडिंग के अंदर इस टोप लोज कैसे लगा है देखिए काफी इसी हैं सिंपल है मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बताना वाला हूं सोट सी वीडि देती अब देखिए मेरा पॉर्ट फोलियो मतलब पोजिशन के अंदर यहां पर बता रहा है ठीक है अब यहां पर मुझे लोस हो रहा है अब मुझे इस ट्रेडिंग पर जो मैंने ट्रेड लिया है इस पर मैंको इस्टोप लोस लगाना है अब यह देखिए यह दिखाई दे रहा होगा जो यह रहा तो आपको सिंपल इस पर टेप करना है टेप करने के बाद यहां पर अभी मार्केट रेट क्या चल रही है 3635637 अपडेट हो रही है अब मैंने यहां पर 3 quantity लिए तो यहां पर automatically आगी है आप जितनी चाओ उतनी यहां पर डाल सकते हो लेकिन मैंने intraday के अंदर option ट्रेडिंग की है तो मैं intraday select कर लूँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ अगर off है तो इसको on कर लेना अब यहां पर trigger price और limit price का option देखने को मिल रहा है अब यहां पर suppose कि 30 उपर यहां पर इसकी rate चल रही है अब मुझे stop loss लगाना है जैसे कि मान लो कि मैं चाहता हूँ कि 30 पर आए और यह automatically sell out हो जाए ठीक है 30 पर आने के बाद यह sell out हो जाएगा तो automatically जो यह है sell हो जाएगा आपका ज्यादा loss नहीं होगा ठीक है आप चाहो तो प्लस भी लगा सकते हो जैसे कि 40 पर भी आप stop loss लगा सकते हो कि profit आने पर यह automatically sell out हो जाएगा तो लेकिन मैं कम में लगा देता हूँ कि 30 की price आती है तो य sell out हो जाएगा ठीक है और यहाँ पर trigger price और limit price का मतलब क्या होता है trigger price का जो main होता है जैसे कि अगर आप दोनों जगे 33 रखते हो ठीक है अगर 33 रखते हो तो यह execute नहीं होता है गाईस कई ना कई आपको उपर नीचे ज्यादा loss हो जाता है लेकिन यहाँ पर देखें limit price automatically आ ग ज्यादा रखना और limit price आप थोड़ा कम रखना ठीक है और यह आपको stop loss लगा लिया है अगर आप stop loss नहीं लगाते हो और market rate पर set करते हो तो यहाँ पर guys जो price चल रही उसमें यह sell out हो जाएगा हमें stop loss लगाना है तो मैं 30 पर यहाँ पर select कर लेता हूं 30 पर select करने के बाद place sell order पर tape करता हूं तो जैसे ही यह 30 पर price आएगा तो automatically sell out हो जाएगा अब देखिए stop loss लगाने के बाद guys आपको यहाँ पर यह orders में दिखाई देगा और यहाँ पर जो यह price चल रही है अगर 34 अगर 30 पर आता है तो यह automatically sell out हो जाएगा तो आप option trading के अंदर इसे ही stop loss लगा सकते ह दिखान रखना 3.30 बजे से पहले जो stop loss लगाया वो आना जरूरी क्योंकि 9.30 बजे से लेकर 3.30 बजे तक market चलता है अगर यह जो आपने stop loss लगाया वो price नहीं आया तो यह automatically sell out हो जाएगा ठीक है तो इस बात का दिखान रखना और अगर आप इसको edit करना चाहते हो suppose कि आप आपका जो यह price चल रही 36 अब suppose यह पोज गया 45 ठीक है और आपको edit करके stop loss लगाना 40 पर तो आप share पर टेप करोगे जो भी है stock फिर यहाँ पर देखिया आप cancel भी कर सकते हो और आपको यहाँ पर edit का option भी दिखाई देगा जो यह रहा तो आपको edit करना है और यहाँ पर 40 कर देना है मतलब यहाँ पर stop loss आप बढ़ा देना तो इसमें आपका profit होने के chance जादा है ठीक है आप चाओ तो profit पर भी stop loss लगा सकते हो suppose कि यहाँ पर 33 चल रहा है तो मैं 40 पर यहाँ पर stop loss लगा सकता हूं और नीची भी आपको यहाँ पर select कर लेना 40 और confirm कर लेना है तो यह stop loss भी लग सकता है ठीक है तो जाते जाते चैनल को subscribe वीडियो को like जरूर करना आपको समझ में आई गया होगा कि option trading के अंदर stop loss किसा लगा दे है thank you for watching this video